दोस्तों, सरकारी नौकरी के लिए हर कोई परेशान है, जी तोड़ मेहनत कर रहा है कि मेरी सरकारी नौकरी लग जाए, लेकिन सरकारी नौकरी यानी कि सरकारी भर्ती के लिए मेहनत के साथ-साथ और क्या लगता है, ये कई लोगों के मन में सवाल आता होगा। क्या पैसा लगता है क्या? आपको एक वीडियो दिखाएंगे, उसे देखने के बाद आप ये सोचने पर मजबूर हो सकते हैं, आपके मन में सवाल आ सकता है क्या मेहनत के साथ-साथ पैसा भी खर्च होता है? दोस्तों, बागेश्वर धाम सरकार को आप सभी जानते हैं। बागेश्वर धाम सरकार के पास उनका एक भक्त आया और पण्डित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी ने जो कहा उसे सुनकर के आप सोचने पर मजबूर हो सकते हैं। बताएंगे आपको वीडियो में कि आखिर पूरी बात क्या है, लेकिन उसे जानने के बाद आपके मन में सवाल तो आ ही जाएगा। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं saral talk. सभी से एक अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। साथ ही साथ saral talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी आप लोग फॉलो कीजिए। दोस्तों, बागेश्वर धाम सरकार को आज हर कोई जानता है और ऐसा हो भी क्यों ना, क्योंकि उनका प्रताप ही कुछ ऐसा है। वो अपनी शक्ति से लोगों की समस्याओं का समाधान कर देते हैं, उन्हें उपाय बता देते हैं। बागेश्वर धाम सरकार की इस समय कथा चल रही है मध्य प्रदेश के भिंड में, यानी कि दंदरौआ सरकार धाम में। वहां पर एक भक्त आया और वो लेखाकार को लेकर के जो पोस्ट होती है, जो नौकरी होती है, उसको लेकर के वो बात कर रहा है। बागेश्वर धाम सरकार ने उसकी समस्या का समाधान बताया, कहा कि जॉब लग जाएगी, योग है, थोड़ा धन खर्च होगा, जिससे बात हुई थी काम हो जाएगा। जरा बागेश्वर धाम सरकार यानी कि पण्डित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी को सुन लीजिए।
जॉब में आपकी पदस्थापना हो जाएगी, जिनसे बात भई थी वे ही करवा दें आशीर्वाद।
जय जय सीताराम जी। बोलिए बागेश्वर बालाजी महाराज की।
जय।
आपने बागेश्वर धाम सरकार को सुना, जॉब की बात कह रहे हैं, यानी कि उस व्यक्ति की नौकरी का योग है, अच्छी बात है कि उसकी समस्या का समाधान बता दिया, लेकिन बागेश्वर धाम सरकार ने जो कहा उससे एक सवाल मन में आ सकता है, क्या सरकारी भर्तियों में पैसा चलता है? वो युवक जहां का भी हो, है तो हिंदुस्तान का, किसी भी राज्य का हो, है तो भारत देश का, तो क्या हर राज्य में सरकारी भर्तियों के लिए पैसा चलता है? मेहनत के साथ साथ पैसा किसी को देना रहता है? उस वीडियो में साफ तौर पर बागेश्वर धाम सरकार उससे कह रहे हैं कि जिनसे बात हुई थी उनसे बात कर लीजिए, जॉब लग जाएगी। ऐसे में सवाल उठता है कि मध्य प्रदेश में भी कई तरह की भर्तियां हो रही हैं, तो क्या मध्य प्रदेश में भी पैसा चलता होगा? और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि mptet की परीक्षा हुई, mp police की परीक्षा हुई, कई परीक्षाएं हुई जो संदिग्ध के घेरे में आई, लोगों ने आंदोलन भी किए, viral स्क्रीनशॉट्स हुए mptet के, कई बार उसकी जांच की गई। तो क्या घोटाले यानी कि पैसा लगता ही है सरकारी भर्तियों के लिए? क्या बागेश्वर धाम सरकार के पास अगर कोई भक्त पहुंच जाए तो इस सवाल का जवाब भी मिल सकता है कि madhya pradesh में कौन-कौन सी भर्तियों में घोटाले हुए हैं और ये कौन करवा रहा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कुछ दिन पहले जो इमरती देवी हैं, जो नेता हैं madhya pradesh में, उनका भी एक वीडियो viral हुआ था। वो भी जो है एक बाबा जी के पास गई थी और उन्होंने कहा था कि आपको हरवाने में, यानी कि आपको हराने में आप ही के साथ के किसी नेता का हाथ है, बता दिया था। तो क्या अगर इस तरीके से पता लगाया जाए तो लग सकता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि सरकारी भर्तियों में पैसा लगता ही लगता है और लगता है, तो ऐसे में जो छात्र मेहनत कर रहे हैं उनके साथ क्या होगा और ये सरकारी भर्तियों में लगने वाले पैसे को कैसे रोका जा सकता है। दोस्तों, आप जो भी सोचते हैं, जिस राज्य से भी हैं, आप बताइए क्या सरकारी भर्तियों में पैसा लगता ही लगता है? और अगर आपको लगता है तो किन-किन भर्तियों में पैसा चल रहा है, COMMENT बॉक्स में जरूर बताइए। और इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, साथ ही साथ saral talk की आवाज को SUBSCRIBE कीजिए और saral talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी आप लोग फॉलो कीजिए। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।